हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
तो कोरोना के अलावा एक और वायरस है जो देश के लिए सबसे ज्यादा घातक है। इस वायरस का नाम है नफरत। इसी नफरत की वजह से Delhi में दंगे हुए और इन दंगों में 47 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। और इस नफरत का पोस्टर बॉय था Shahrukh. वो Shahrukh जो मौजपुर में ताबड़तोड़ गोलियां चलाने के बाद फरार हो गया, लेकिन अपराधी कितना भी शातिर क्यों ना हो, वो एक ना एक दिन पकड़ा ही जाता है। Shahrukh भी आज पकड़ लिया गया। ये Delhi Police के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है, लेकिन हिंसा के दौरान Delhi Police से एक चूक भी हुई। आज पुलिस ने माना कि हत्या का एक और आरोपी जो फरार है उसे पुलिस ने ही रेस्क्यू किया था। कौन था वो शख्स, पूरी खबर आप देखें। उससे पहले 5 हेडलाइंस। Delhi hinsa में फायरिंग का आरोपी Shahrukh उत्तर प्रदेश के शामली से गिरफ्तार हुआ। 24 फरवरी से फरार चल रहा था। गोलीकांड के बाद लगातार लोकेशन बदल रहा था। पहले जालंधर, फिर बरेली और आखिर में शामली जाकर छिपा हुआ था। फायरिंग में इस्तेमाल पिस्टल पुलिस को अभी तक मिली नहीं है। बिहार के मुंगेर में बनी थी अवैध पिस्टल। 3 राउंड फायरिंग करने वाले Shahrukh पर आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हो गया है। पनाह देने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। और Delhi Police ने माना कि 24-25 फरवरी की दरमियानी रात उन्होंने ही, यानी Delhi Police ने ही पार्षद ताहिर हुसैन को बचाया था। ताहिर पर अंकित शर्मा की हत्या का आरोप है।
Shahrukh क्यों गोली चलाई थी? क्या हुआ था? Shahrukh गोली क्यों चलाई थी?
Shahrukh गोली क्यों चलाई?
मुंह पर नकाब, हाथ में हथकड़ी और जुबान बिल्कुल बंद। पुलिस और पत्रकारों से घिरा यह वही Shahrukh है जो Delhi के दंगों का बड़ा चेहरा है। इसकी तलाश Delhi Police की क्राइम ब्रांच 25 फरवरी से कर रही थी और 8 दिनों के बाद यूपी के शामली से Shahrukh को गिरफ्तार किया गया।
Delhi Police ने क्राइम ब्रांच ने जो नारकोटिक सेल है उसने जो सेंसेशनल शूटिंग की थी को रात के दौरान, उसका जो एक्यूज था Shahrukh, उसको अरेस्ट किया है।
Shahrukh को गिरफ्तार करने में इसलिए इतना वक्त लगा क्योंकि वारदात के बाद वो Delhi छोड़कर भाग गया था और लगातार अपनी लोकेशन बदल रहा था।
पूछताछ में Shahrukh ने बताया है कि गोली चलाने के बाद वो सबसे पहले अपने घर गया, वहां से उसने अपनी गाड़ी ली और गाड़ी लेकर वो कनॉट प्लेस चला गया। कनॉट प्लेस में वो रात भर पार्किंग में गाड़ी लगाकर सोता रहा। उसके बाद अगले दिन वो गाड़ी से ही जालंधर गया, जालंधर से बरेली और बरेली के बाद उसने शामली में पनाह ली।
तो हमारे पास टेक्निकल इनपुट थे और मैनुअल इंफॉर्मेशन थी और ये अभी अपना ठिकाना चेंज करने वाला था शामली से। उससे पहले हमारी नारकोटिक की टीम है, एसीपी ओझा साहब हैं, इंस्पेक्टर राम मनोहर हैं, 2 एसआई हैं इस्माइल और बरकत, उनकी टीम ने इसको जाके शामली से अरेस्ट किया है।
Delhi के मौजपुर का यह वीडियो 24 फरवरी का है, जिसमें Shahrukh फायरिंग करते दिखा था। पुलिस के मुताबिक इस दौरान Shahrukh ने 3 राउंड फायरिंग की थी।
ये पिस्टल रिकवर की कोशिश कर रहे हैं। ये मुंगेर का पिस्टल है। इसका एक साथी था जो इसकी फैक्ट्री में काम करता था। ये आदमी अपने ही घर में जुराबों की फैक्ट्री चलाता है, उसमें कोई लेबर काम करता था, मुंगेर का था, उससे इसने 2 साल पहले लिया था।
हालांकि पुलिस को अब तक वारदात में इस्तेमाल पिस्तौल नहीं मिली है और ना ही भागने में इस्तेमाल गाड़ी बरामद हुई है। अब पुलिस उन लोगों पर कार्रवाई की तैयारी कर रही है जिन्होंने Shahrukh को पनाह दी।
देखिए, अभी केस दर्ज हो रहे हैं और इन्वेस्टिगेशन भी चल रही है। जो आपका है ये आप कह रहे हो कॉन्स्पिरेसी जहाँ कौन क्रिमिनल शामिल है, सबकी पूरी से गहन से इन्वेस्टिगेशन हो रही है। क्राइम ब्रांच भी कर रही है, लोकल पुलिस भी कर रही है।
पुलिस के मुताबिक Shahrukh के पिता पर ड्रग्स और फेक करेंसी की तस्करी का केस है, लेकिन Shahrukh का कोई आपराधिक बैकग्राउंड नहीं है। हिंसा के दौरान Shahrukh ने तैश में आकर कांस्टेबल दीपक दहिया पर बंदूक तान दी थी। ये तस्वीर तब खूब वायरल हुई थी।
उसने बहुत ही गलत किया। वो अच्छी जॉब कर सकता था, अच्छी कामयाबी हासिल कर सकता था, पर्सनैलिटी अच्छी थी, लेकिन किसी के बहकावे में आकर उसने बहुत ही गलत किया है।
Delhi Police की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज एक और बड़ा खुलासा हुआ है। Shahrukh के बाद दिल्ली के दंगों में जिस शख्स का सबसे ज्यादा नाम लिया गया वो था ताहिर हुसैन। आम आदमी पार्टी के निष्कासित पार्षद पर गृह मंत्रालय के कर्मचारी अंकित शर्मा की हत्या का आरोप लगा है। ताहिर दंगों के बाद से फरार है और Delhi Police की माने तो दंगों की रात ताहिर को पुलिस ने ही रेस्क्यू किया था।
क्या आपने ताहिर को रेस्क्यू कराया था? क्योंकि उसने अपने इंटरव्यू में आपका नाम लिया है कि अजीत सिंगला साहब ने हमें रेस्क्यू कराया था। आप कब गए थे उनके घर पे?
वो रात को जो कह रहे हैं 11:30-12 बजे की बात है, ये 24 से 25 की रात है, तब की बात यह है।
किस तारीख को सर?
तब कुछ लोगों ने बताया था कि कोई आदमी है जो काउंसलर है फंसा हुआ है, वो इंसिक्योर फील कर रहा है, तो उसको हमने बुलाया था नीचे। ये आ गया था, साथ में एक आदमी था इसके, यंग आदमी था।
इस कबूलनामे का मतलब यह है कि जो शख्स गिरफ्तार होना चाहिए था वो पुलिस की शह में ही फरार हो गया। हालांकि तब ताहिर का नाम अंकित हत्याकांड से नहीं जुड़ा था।
मैं शेखर कपूर लेके आ रहा हूं।
प्रधानमंत्री सीरीज 2 शनिवार रात 10 बजे।